Hello everyone, we will discuss today few important multiple choice question that are concerned to the coir fiber. This is our fourth fiber crop for UP PGT biology syllabus. तो गाइस देखते हैं Coir Fibres के बारे में 18 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से, without any delay. In which are the following is an application of coir fibre. Application मतलब यूज़, Coir Fibres का यूज़ है। Filtering the olive oil in Italy, मतलब पार्टिकुलर इटली में ओलिव मतलब जिसे बोलते हैं जैतून का तेल, उसे फिल्टर करने में इन फाइबर्स का यूज़ किया जाता है। Bristles fibres use for making brushes and broom. देखिए दो बातें हैं, जब कॉयर को हम एक्सट्रैक्ट करते हैं तो दो फाइबर निकलते हैं, एक लॉन्ग और एक शॉर्ट। ठीक है, जो लॉन्ग फाइबर्स होते हैं उन्हें बोलते हैं ब्रिस्टल्स फाइबर्स, इसलिए वो बनने में काम आते हैं ब्रश और ब्रूम्स। और जो शॉर्ट फाइबर्स होते हैं उन्हें हम बोलते हैं मैट्रेसेस, वो गद्दे वगैरह में जो भरने के काम आते हैं, बहुत स्मॉल फाइबर। ठीक है, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। तीसरा, mattresses fibre used for mattress, बिल्कुल सही है। छोटे वाले फाइबर जो होते हैं मैट्रेसेस वगैरह में। अप स्पन फाइबर, अप स्पन का मतलब होता है जिनकी बुनाई ना कर सकें। ठीक है, जो स्पिन हो गया, अप स्पिन फाइबर मतलब ये छोटे छोटे, इतने छोटे। Use for caulking boards, caulking boards का मतलब होता है जो जब हम बोर्ड बनाते हैं तो जो लकड़ी के जो बैट्स होते हैं इनके बीच का जो स्पेस होता है, ये वाला पार्ट, इसे भरने के काम आता है। कॉकिंग बोर्ड्स का मतलब ये होता है। तो जो कॉटन का जो मटेरियल होता है वो इसके अंदर फिल कर देते हैं, जिससे कि उसके अंदर पानी वगैरह ना इंटर कर पाए। अगर हम बात करें जो एप्लीकेशंस हैं Coir Fibres के, तो ये जो चार स्टेटमेंट्स हैं वो ये चारों ही करेक्ट हैं। ठीक है, कॉकिंग बोर्ड्स में, मैट्रेस बनाने में, ब्रूम्स एंड ब्रश बनाने में और पार्टिकुलरली इटली में ओलिव ऑयल फिल्ट्रेशन में Coir Fibres का यूज़ किया जाता है। गाइस ये स्टेटमेंट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात है COCOPEAT. जैसे आपने सुना होगा एक चीज़, जब कभी ब्रायोफाइट की स्टडी करते हैं तो उसमें पीट मटेरियल होता है, पीट मॉस, एक पार्टिकुलर बायोमास बायो ब्रायोफाइट का प्लांट है जिसे हम बोलते हैं पीट मॉस। ठीक है, पीट मतलब होता है कि बायोमास मतलब मटेरियल। ठीक है, इसी तरीके से पूरी प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद कुछ बहुत ही स्मॉल फाइबर के पार्ट बचते हैं जिन्हें हम बोलते हैं मतलब बिल्कुल by product of the coir industry. ठीक है, बिल्कुल जो लास्ट मटेरियल होता है उसे हम बोलते हैं COCOPEAT. यहाँ पे बात करें coco peat by product of coir industry, बिल्कुल सही बात है। By product of sun hemp industry, by product of jute industry, by product of cotton industry. मतलब किस coco का मतलब कोकोनट न्यूसीफेरा, कोकोनट से कौन से फाइबर मिलते हैं, कॉयर के फाइबर का। तो करेक्ट आंसर आपका होता है ए।
क्वेश्चन नंबर थर्ड में बात करते हैं कि in which of the following is true statement about the coir fibre. Coir fibre के बारे में कौन सा स्टेटमेंट ठीक है, करेक्ट है। Coir and coir goods earn a considerable amount of foreign exchange. Production of fires yarn and ropes is essentially a cottage industry, बिल्कुल सही बात है। Sri Lanka is the largest exporter of bristle and mattresses fibre. देखिए यहाँ पे कह रहा है कि ट्रू स्टेटमेंट है। क्वेश्चन नंबर तीन में ट्रू स्टेटमेंट अगर आपसे बात करें तो ये स्टेटमेंट जो है नॉट ट्रू की अगर बात करें गाइस, ठीक है, तो ये क्वेश्चन में नॉट ट्रू करिए तब क्वेश्चन सही बनेगा। ये दोनों स्टेटमेंट पहला और दूसरा ठीक है, बट श्रीलंका लार्जेस्ट एक्सपोर्टर तो है बट ब्रिस्टल का नहीं है, ये ध्यान रखना। ब्रिस्टल्स होते हैं लॉन्ग फाइबर्स, जो केवल मैट्रेसेस का है, स्मॉल वाले फाइबर्स का, तो ये स्टेटमेंट जो है वो ठीक नहीं है। क्वेश्चन बनेगा in which of the following is not a true statement about the coir fibre. पहला स्टेटमेंट ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट ठीक है, तीसरा स्टेटमेंट ठीक नहीं है। इंडिया जो है सबसे ज़्यादा जो एक्सपोर्ट करता है वो ब्रिस्टल्स लार्ज फाइबर को, जबकि श्रीलंका करता है स्मॉल फाइबर को। मैट्रेसेस स्टेटमेंट में क्या लिखा है कि Sri Lanka the largest exporter of the bristle and mattresses, नहीं ये बात नहीं है, ओनली मैट्रेसेस का एक्सपोर्ट करता है, क्योंकि लार्जेस्ट एक्सपोर्टर दो हैं, इंडिया है और श्रीलंका है। प्रोडक्शन में इंडिया का नाम आता है नंबर एक पे, ठीक है, बट जो इंडिया एक्सपोर्ट करता है वो केवल लॉन्ग फाइबर को, सेकंड फाइबर जो होते हैं स्मॉल फाइबर्स को एक्सपोर्ट करने वाला है श्रीलंका, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट जो है करेक्ट नहीं है। तो स्टेट क्वेश्चन को आप थोड़ा इंप्रूव करें, not true statement about the coir fibre and correct answer is here C option. अच्छा, largest importer of the coir, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो परचेस करने वाली कंट्री, जो बायर करने वाली कंट्री है वो आपका यूरोपियन यूनियन एंड अमेरिका, जैसे बोलते हैं यूएसए, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन है आपका ए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में बात करते हैं कि best quality coir fibre obtained from fruits which are harvested at stage. जब हम सबसे अच्छी क्वालिटी के क्वायर के फाइबर ऑब्टेन करना है तो हम फ्रूट को कौन सी स्टेज पे हार्वेस्ट करना हमारे लिए सुटेबल रहेगा guys. Green fruits, mature fruits, brown fruits and none of the above. तो हम ग्रीन फ्रूट्स को हार्वेस्ट करना सुटेबल रहेगा, क्योंकि ग्रीन फ्रूट से जो फाइबर्स होते हैं वो एक अच्छी क्वालिटी के मिलते हैं, ठीक है। हार्वेस्टिंग में भी क्वालिटी होती है, मगर जो बेस्ट क्वालिटी आती है वो आपकी ग्रीन फ्रूट्स कंडीशन। हम ग्रीन फ्रूट्स को वहाँ से हार्वेस्ट कर लें और उनसे आफ्टर रेटिंग के बाद, प्रोसेसिंग के बाद जो फाइबर प्राप्त होंगे वो बेस्ट क्वालिटी फाइबर्स होंगे। ध्यान रखना है आपको ये बात, मैच्योरिटी पर नहीं, मैच्योरिटी से पहले ही।
क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम बात करते हैं कि in which of the following is not true about the harvesting and processing of the coir. Coir का मतलब सरफेस फाइबर, ठीक है, कौन सा स्टेटमेंट नॉट ट्रू है guys? Early harvesting yields big fibre, सही बात है। डिले फाइबर या picking result in the dark brown fibres, ये भी ठीक है क्योंकि पक जाएंगे तो ब्राउन हो जाएंगे भूरे कलर के। Hard fibres used in upholstery, upholstery मतलब होता है कुर्सी वगैरह आपने देखा होगा जो सोफा सेट होता है उसके जो अंदर फाइबर्स भरने की जो बिजनेस होती है उसे बोलते हैं इंडस्ट्री को upholstery work and brush making, ठीक है। Hard fibres, fibre obtained from delay picking are soft and easy to to, ये बात स्टेटमेंट कैसे हो जाएगी? देखिए जो फाइबर बाद में प्राप्त होंगे वो इजी टू ट्विस्ट तो नहीं हो सकते, तो करेक्ट आंसर का यहाँ पे आपका वो है डी, जो सही नहीं है, क्योंकि जो फाइबर हम मैच्योरिटी में प्राप्त करेंगे उनके अंदर ट्विस्टिंग बिल्कुल नहीं होगा, जबकि यहाँ पे क्या कह रहा है इजी टू ट्विस्ट, ऐसा नहीं हो सकता, और ना ही वो सॉफ्ट होंगे, वो तो हार्ड होंगे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में बात करते हैं, ramming is an approach of fibre extraction and processing practice in case of which fibre crop. देखिए इसमें क्या होता है, Ramming में जो क्वायर होता है, जो नारियल का फ्रूट्स होता है, उसमें हम इसमें करते हैं कोई धारदार जो हमारा स्टूल होता है उसे हम ज़मीन में कम्प्लीटली फिक्स कर देते हैं और इसे बार बार लगा लगा के उससे उनके फाइबर्स को रिमूव करना। इस मेथड के थ्रू जो करा जाता है वो इंडिया में करा जाता है और दिस मेथड या this approach of processing of coir fibre is known as ramming, ठीक है। जबकि श्रीलंका में क्या करता है वो इसके लिए बड़ी मशीन यूज़ करते हैं जिसमें जो फाइबर्स होता है वो मल्टीपल पार्ट्स में ब्रेक हो जाता है। इसलिए श्रीलंका पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो एक्सपोर्टर है वो मैट्रेसेस का है। मैट्रेसेस मतलब होता है स्मॉल फाइबर्स, और इंडिया सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करती है वो करती है ब्रस्टल्स, मतलब लॉन्ग फाइबर्स, ठीक है। तो इस तरीके जो हम मेथड करते हैं उसमें हमें मिलते हैं लॉन्ग फाइबर। तो ramming is practice in India and is approach of extraction of the fibres in the case of coir fibre. तो गाइस करेक्ट आंसर आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं, in which of the following is not true about the coir fibre processing. फिर सिंपल क्वेश्चन है, आप दूसरे स्टेटमेंट यहाँ पे देखते हैं। एन स्किल्ड वर्कर, मतलब एक स्किल्ड वर्कर जो होता है वो कैन डी हस्क, डी हस्क मतलब एक नारियल के ऊपर से जो फाइबर्स होता है वो लगभग दो हज़ार मतलब नारियल के पार्ट से उसके फाइबर को रिमूव कर देता है। जैसे होता नहीं कोई बहुत ज़्यादा पुराना कारीगर होता है तो उसका लिमिट होता है कि एक दिन में दो हज़ार नारियल के जो पीस होते हैं उनके ऊपर जो फाइबर्स होता है वो दो हज़ार पीसेस से वो फाइबर को अलग कर सकता है। ये बात ठीक है, हाँ हो सकता है स्किल्ड तो कर सकता है मगर न्यू पर्सन नहीं कर पाएगा। Husk is subjected to retting, husk को हम सब्जेक्टेड रेटिंग कब करेंगे उसकी, to remove tough interstitial substances closely adhering to the fibrous mass, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। रेटिंग का मेन मकसद क्या होता है, रिमूव करना tough interstitial substances closely adhering to the fibrous mass, बिल्कुल सही बात। जो फाइबर से जो मटेरियल अटैच होता है उसे हटाने के लिए ही रेटिंग किया जाता है। Retting operation is done after submerging the husk in lagoons, ये जो की जगह पे ये होगा इन, इन लैग्यून्स का मतलब special kind of water body, समुद्र का छोटा सा पार्ट जहाँ पे फ्लो ना हो, ठीक है, पानी में स्टेगनेंसी हो तो रुका हुआ, ठीक है, या फ्लो हो तो बहुत लो लेवल का। तो retting operation done after the submerge, submerging मतलब डुबोने के बाद हस्क लैग्यून्स में करता है। Finest quality fibre obtained from the husk retted in the slowing moving tidal creeks.
कह रहा है इसमें भी नॉट हमें अपना सही कौन सा नहीं है, ठीक है जी। तो इसमें इन्होंने बोला लास्ट में कि जो फाइनेस्ट क्वालिटी का फाइबर मिलता है वो हम कैसे प्राप्त करेंगे। उन्होंने कहा जो टाइडल क्रीक्स होती हैं, हमने डायग्राम आपको दिखाया था हमने थ्योरी के लेक्चर में, उनमें हम रेट करें, और जिसमें स्लो मूविंग जो वाटर की जो स्पीड है बहुत स्लो है, ठीक है गाइस, तो ये चीज़ ठीक नहीं है। दोनों ही स्पीड चाहिए, कभी स्लो और कभी रैपिड। उसके बाद जो रेटिंग होगी, उसके बाद जो हमें फाइबर प्राप्त होगा वो हमारा फाइन क्वालिटी का फाइबर होगा। जबकि ऑप्शन में क्या कह रहा है, only slow moving, slow moving केवल रेटिंग करेंगे, जहाँ वाटर का फ्लो जो फ्लो है वो स्लो है केवल, तो वहाँ पर फाइन क्वालिटी का फाइबर नहीं मिलेगा। बाकी जो तीनों स्टेटमेंट है गाइस वो आपके करेक्ट हैं। ये फोर्थ जो ऑप्शन है डी, ये करेक्ट नहीं है। दोनों तरीके की मूवमेंट चाहिए वाटर की, स्लो भी और रैपिड भी। मतलब rise and fall of the water flow is required to obtain the fine quality of fibres, ठीक है गाइस। क्वेश्चन नंबर नाइन में हम बात करते हैं periodic change of water in tidal creeks of rapid flow helps to coir fibres extraction processing, ठीक है गाइस। कहते हैं जो पीरियोडिक चेंज मतलब पहले ज़्यादा फिर कम, फिर ज़्यादा फिर कम, ये होता है पीरियोडिक चेंज ऑफ वाटर। कहाँ पे? टाइडल क्रीक्स, एक अलग टाइप की वाटर बॉडीज होती है। Of rapid flow helps to coir fibres extraction और प्रोसेसिंग। क्या करने में? Remove the decomposing binding material, सही बात है। Prevent decomposing the material from floating, जो मटेरियल वहाँ पे है उसे फ्लोट करने को रोकता भी है। आफ्टर फिलिंग पिट्स, पिट्स मतलब जो हमने बनाई है उसके लिए नालियाँ, उन्हें फिल करने, पानी से भरने के बाद उन्हें हम कवर्ड कर देते हैं पाम लीफ से। मतलब पहले क्रिक्स बना ली, सपोज कर लीजिए लाइक that, मैं समझा रहा हूँ इस तरीके से। देखिए ये बन गई आपकी क्रिक्स पिट्स, इसमें हमने फाइबर के बंडल्स बना बना के डाल दिए, ठीक है। उसके बाद हमने पाम की लीफ से इसे कवर्ड कर दिया, मतलब ये भी एक स्टेप है प्रोसेसिंग में। और डी ऑल ऑफ the above. तो गाइज ये सभी बातें ठीक हैं, बिल्कुल ऐसा ही होता है। जो कह रहा जो मूवमेंट है वाटर की वो कहीं ना कहीं डिकम्पोज, जो डिकम्पोज हो रहा है मटेरियल उसे रिमूव कर देता है, और डिकम्पोजिंग मटेरियल को फ्लो होने से रोकता भी है, क्योंकि उसमें दोनों तरीके की मूवमेंट होती है टाइडल क्रीक्स में। आफ्टर फिलिंग उसके बाद उन्हें हम जो कवर कर देते हैं पाम लीफ से। ये सभी जो स्टेप्स हैं प्रोसेसिंग या process of extraction of the fibre from the coir. Question number ten में बात करते हैं कि rating of coir fibre depends of. Rating जो होती है वो Coir Fibres की किस फैक्टर पे डिपेंड करती है। रेटिंग का मतलब रेटिंग में लगने वाला टाइम, टेम्परेचर पे, type of water salinity, type of product to be manufacture. देखिए तो ये सभी फैक्टर जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे हैं उनने मेंशन किए हैं ऑलरेडी। देखिए टेम्परेचर वाटर कितना, ये डिपेंड करेगा कि रेटिंग कितने टाइम में हो जाएगा। कोल्ड वाटर में करेंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा, मॉडरेट में करेंगे तो टाइम अलग होगा, अगर हम हाई टेम्परेचर वाटर में रेटिंग करेंगे तो टाइम दूसरा होगा। ये मतलब टेम्परेचर ऑफ द वाटर ये important factor for the time taken in the process of rating. दूसरा कह रहा है type of salinity, type of water मतलब सैलिनिटी ऑफ वाटर, वाटर में नमक की जो कंसनट्रेशन है सैलिनिटी की लेवल पे भी रेटिंग का टाइम डिपेंड करेगा, बिल्कुल करेक्ट है।
तीसरा है type of product to be manufacture. हम जो फाइबर प्राप्त करना चाह रहे हैं उसमें हमारा नैरेटिव क्या है, इन फ्यूचर प्लानिंग क्या है कि कौन सा मटेरियल, कौन सा एक हमें इंस्ट्रूमेंट, सॉरी जो हमें आइटम बनाना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो इस बात पर डिपेंड करेगा हमें कम रेटिंग करना है या ज़्यादा रेटिंग करना है। तो जो टाइम लगेगा रेटिंग वो इस बात पर डिपेंड करना है कि हमें किस तरीके का फाइबर चाहिए, मतलब वो कैसे डिसाइड होगा कि हमें कौन सा आइटम बनाना है। तो type of product to be manufactured is important factor to decide the time taken in the process of retting. Guys correct answer जो आपका होता है वो आपका डी। ये सभी स्टेटमेंट ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन बात करते हैं कि what is true about the retting process time period. देखिए वही फिर से बात पूछ रहा है, manufacture of the coir yarn time taken आठ से नौ मंथ इन इंडिया में। जब हमें उनसे धागा बनाना है, ठीक है, तब हम रेटिंग का टाइम कितना होगा, आठ से नाइन नौ मंथ। मैन्युफैक्चरिंग ऑफ ब्रिस्टल, जब हमें लंबे फाइबर चाहिए और मैट्रेसेस चाहिए तब टाइम इसका केवल फोर्टीन डेज होता है, मतलब दो हफ्ते। कब? श्रीलंका में ऐसा करते हैं। पूरा क्वेश्चन आप देखें, थोड़ा सा कम आ रहा है इसमें, ठीक है। श्रीलंका में ऐसा करते हैं, जो ब्रिस्टल भी प्राप्त करते हैं मैट्रेस भी प्राप्त करते हैं, केवल वो दो हफ्तों में ही पूरा प्रोसेस कर लेते हैं। हमारे इंडिया में कितना होता है, मगर शर्त है हम इंडिया में क्या प्राप्त कर रहे हैं, देखिए यार्न प्राप्त करना, धागा बनाने वाले, तो हमें इतना टाइम लगेगा। अगर हमें ब्रिस्टल फाइबर प्राप्त करने तो हम केवल दो हफ्ते में, मतलब ओनली फिफ्टीन डेज में कंप्लीट कर लेंगे। अच्छा, जो फैक्ट्रीज आ गई इंडस्ट्रियल लेवल पे, इन फैक्ट्रीज में retting time reduce by soak, pre soaking, मतलब पहले से ही वो भिगो देना से बोलते हैं, प्री सोकिंग दी हस्क फॉर केवल वो तीस से चालीस घंटे में, मतलब एक से डेढ़ दिन में वो रेटिंग पूरी कर लेते हैं। और ये बातें बिल्कुल सही है। देखिए ये डिपेंड करता है कि आप प्रोडक्ट क्या कर रहे हैं, ठीक है। पहले में प्रोडक्ट था कि हम धागा बनाना, दूसरे में था कि हम ब्रस्टल या मैट्रेसेस बनाना, तो टाइम और कम हो गया। तीसरे में एक इंडस्ट्री लेवल पर बात करें तो उनके पास टेक्नोलॉजी है, वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके वो टाइम जो नाइन टू एट मंथ था वो केवल कुछ घंटे में पूरा कर लेते हैं गाइस। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये करेक्ट आंसर आपका डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में बात करते हैं कि आफ्टर रेटिंग, रेटिंग पूरी हो गई, उसके बाद हस्क को हम फिर से निकालते हैं, beaten with the woody mallet. Woody mallet का मतलब हथौड़ी या जो हिंदी में बोलते हैं मुगरिया हम लोकल लैंग्वेज में, to known knock out, knock out का मतलब बाहर करने के लिए, ठीक है। कौन से मटेरियल को पहले हमने मटेरियल प्राप्त किया रहा, फिर हमने उसकी रेटिंग कराई, रेटिंग करने के बाद हमने उसे बाहर निकाल लिया, अब उसे हम क्री मुगरी से उसे हम पीट रहे हैं उसे, तो हमारा उसमें मकसद क्या होता है, क्यों हम ऐसा कर रहे हैं, pith and other external material को बाहर करने के लिए, जाइलम को बाहर करने के लिए, फ्लोएम को बाहर करने के लिए, आला दिए सभी को बाहर करने के लिए। गाइस जाइलम और फ्लोएम को क्यों बाहर करेंगे, ये तो टिश्यूज होते हैं और स्पेशली जो फाइबर्स होते हैं वो किसका पार्ट होते हैं, दोनों फाइबर्स, जाइलम फाइबर्स भी होते हैं और फ्लोएम फाइबर्स भी होते हैं, तो ये तो नहीं करेंगे। पिथ जो कोर पार्ट होता है और जो बाहरी मटेरियल होता है इन्हें साफ करने के लिए हम ऐसा करते हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे ए। ट्रू स्टेटमेंट कौन सा देखिए, स्टील कॉम। स्टील कॉम का मतलब होता है जैसे आपने एक इंस्ट्रूमेंट इस तरीके से होता है, आपने देखा होगा लाइक that, ये वाला इसके पार्ट बहुत बड़ा, ये इसे बोलते हैं कॉम्ब, स्टील कॉम्ब, ठीक है। इन्हें अलग अलग करने का काम आता है कि छोटा फाइबर्स अलग इस और बड़ा फाइबर इस तरीके से। तो steel comb is use to clean and hackle the husk to separate stiff fibre. Stiff fibre का मतलब यह वही है कि जो लंबा होगा थोड़ा उसमें स्टिफनेस ज़्यादा होगी, जो इसमें छोटा हो जाता है उसमें स्टिफनेस ज़्यादा हो जाएगी, जो लंबा होगा उसमें स्टिफनेस कम है। Hand processing is believe to produce superior quality grade fibre, बिल्कुल सही बात है। हैंड की तो बात ही अलग है, हैंड का तो कोई कर ही नहीं पाया क्योंकि मशीन से टूट जाते हैं, हैंड से करेंगे तो हम फाइबर्स फाइन क्वालिटी के सुपीरियर ग्रेड के फाइबर्स प्राप्त कर सकते हैं, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। मैट्रेसेस फाइबर्स आर शॉर्ट फाइबर, बिल्कुल ये बात है, मैंने बताया श्रीलंका जो है मैट्रेसेस को एक्सपोर्ट करने में दुनिया में नंबर एक पे, क्योंकि जिस शॉर्ट फाइबर्स होते हैं remove time to time during the processing, बिल्कुल सही बात है। छोटे छोटे बहुत ज़्यादा जो जो हस्क होती है वो टूट जाती है स्मॉल फाइबर्स में, तो उन्हीं को हम टाइम टू टाइम अलग करते रहते हैं, जबकि लॉन्ग फाइबर को प्रोसेस करने के बाद में जो हमें प्रोडक्ट आता है वो बिल्कुल लास्ट में मिलता है, ठीक है। जबकि जो मैट्रेसेस होते हैं वो जो प्रोसेसिंग चल रही है उसके बीच बीच में कई बार हम उन्हें अलग कर लेते हैं। तो ये भी स्टेटमेंट जो है गाइस, जो जितने स्टेटमेंट है मुझे लगता है सभी करेक्ट है, तो करेक्ट आंसर आपका होता है डी। देखिए ब्रिस्टल्स ऑफ क्वायर, हमने बताया कई बार ब्रिस्टल्स कौन से लॉन्ग फाइबर्स हैं जिनकी जो लेंथ है बीस सेंटीमीटर से ज़्यादा होती है, और कौन से कहाँ पे ब्रिस्टल का कॉन्सेप्ट आता है, coco फाइबर। coco फाइबर कहाँ पे होते हैं, Coir Fibres के केस में गाइस, ठीक है। ना कि शॉर्ट फाइबर दस सेंटीमीटर के होते हैं, ना मैट्रेस तीस सेंटीमीटर की होती है, ना ही अपहोल्स्ट्री तीस सेंटीमीटर की होती है। इसमें जो सही बात है कि bristles of coir, bristle of coir का मतलब होता है कि लॉन्ग फाइबर्स ब्रिस्टल कहलाते हैं आपके, बस इतनी सी बात ध्यान रखें आप लोग। और जिनकी लेंथ कितनी होती है, बीस सेंटीमीटर तक होती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में बात करते हैं इन क्वायर प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग का मतलब कि हम कैसे करके फ्रूट से फाइबर प्राप्त करते हैं। तो इन क्वायर प्रोसेस में coco fibre refer to, coco fibre का मतलब क्या होता है, matrices fibre are short fibres removed time to time during the processing. Bristle fibres about twenty centimetre long, उन्हें called coco fibres in case of coir fibres, both none of the above. देखिए मैट्रेसेस फाइबर बिल्कुल सही बात है, शॉर्ट फाइबर्स हैं, और ब्रिस्टल फाइबर जो है वो कैसे फाइबर्स हैं, वो आपके coco Fibres हैं जो लंबे फाइबर्स होते हैं। तो जो स्टेटमेंट है वो गाइस वो आपका सी करेक्ट है, फिफ्टीन। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करते हैं कि what is true about the coconut fibre. Coconut fibre के बारे में कौन सा स्टेटमेंट ठीक है। What is true about the coconut fibre. देखिए इंडिविजुअल फाइबर की जो लेंथ है वो कितनी है, point three to one millimetre, average point seven millimetre long. Individual fibre की जो थिकनेस है, मतलब उसकी जो मतलब डायमीटर है वो पॉइंट जीरो वन से पॉइंट जीरो टू मीटर, ये भी सही है। Individual fibre look like polygonal to round, जब हम उसके क्रॉस सेक्शन काटते हैं तो हमें जो क्वायर का फाइबर होता है वो look like polygonal and round, ये बात भी ठीक है गाइस। तो करेक्ट आंसर आपका होता है डी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में बात करते हैं कि इनमें से फॉलोइंग ट्रू स्टेटमेंट को आपको आइडेंटिफाई करना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। Bristle fibres give around twenty percent Middle grade fibres combing के बाद, ठीक है। Husk retted in saline water yield stronger and better coloured fibre than those retted in the fresh water. ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट देखिए, जब हम सैलाइन वाटर में करेंगे रेटिंग तो अच्छी क्वालिटी के फाइबर मिलेंगे और स्ट्रॉन्गर भी होंगे as compare to retting in the fresh water. Drying milling, drying milling का मतलब हुआ कि हम रेटिंग ना कराएँ, फाइबर को हस्क जो उसे प्राप्त करते हैं उसे हम सुखाएँ और सुखा के बाद हम डायरेक्ट उसे ड्राई मिलिंग में डालते हैं, तो उससे क्या होता है, अनरेटेड हस्क कह रहा है ना, प्रोड्यूस मैट्रेसेस फाइबर, बिल्कुल सही बात है, सभी टूट जाएँगे बिल्कुल, तो कोई हमें ब्रिस्टल नहीं प्राप्त होंगे, ये वाले फाइबर प्राप्त नहीं होंगे, बल्कि हमें कौन से फाइबर प्राप्त होंगे, छोटे छोटे से। अगर क्यों हम रेटिंग ना करें, रेटिंग का मतलब होता है कि फाइबर खुद से वाटर को बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करने के बाद अपने आप से अलग हो जाते हैं, तब हमें मिलते हैं ब्रिस्टल्स। उसी में कुछ फाइबर टूट जाते हैं तो हमें मिलते हैं मैट्रेसेस। मगर हम रेटिंग ना कराएँ और हम हस्क को लेकर उसे ड्राई करें सनलाइट में, उसके बाद डायरेक्ट हम उसे मशीन में डाल दें और उसे हम फाइबर प्राप्त करेंगे, तो हमें कौन से फाइबर प्राप्त होंगे, मैट्रेसेस, स्मॉल फाइबर प्राप्त होंगे। ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल ठीक है। Various grade of fibre after bleaching over sulphur pans are shipped for export, बिल्कुल सही। सल्फर पैन का जो एप्लीकेशन है इन प्रोसेसिंग वो प्रोवाइड ब्लीचिंग, ठीक है, उनके कलर को एक सा करना, ठीक है, ब्लीच करने की कंडीशन होती है। कब करी जाती है, फॉर एक्सपोर्ट के लिए, उन्हें जब हम शिप करना है, मतलब उन्हें हम, अ, लोड करना है, उससे पहले ये प्रोसेस किया जाता है सल्फर पैंस में। तो ये स्टेटमेंट भी गाइस जो है वो ठीक है, तो सभी बातें ठीक है। और ये पहला स्टेटमेंट हम जो आपको बताया था कि bristle fibre give around twenty percent middle grade fibres, हाँ ये बात भी सही है। तो जो सभी स्टेटमेंट है ए बी सी डी सही है, तो करेक्ट ऑप्शन होता है आपका ई। एंड लास्ट क्वेश्चन में बात करते हैं, in which of the following is true statement. ये भी देखते हैं, क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। Surface of coir fibre covered with small lens shaped silicified stigmata, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूरे क्वायर वाले सेक्शन से सबसे इंपॉर्टेंट। सिलिसिफाइड स्टिग्मेटा कहाँ पाए जाते हैं, तो आपका आंसर होना चाहिए Coir Fibres में। और Coir Fibres कैसे होते हैं, Surface Fibres होते हैं। इस fibrovascular bundles consist of thick walled sclerenchymatous sheath, हमने आपको कई बार बता चुके हैं, बहुत ज़्यादा रफ होते हैं। रफ होने की दो ही वजह होती है, या तो लिग्निन की प्रेजेंस या फिर हम कह सकते हैं दूसरे टर्म्स में स्क्लेरेन्काइमेटस शीथिंग या स्क्लेरेन्काइमेटस टिश्यू की कवरिंग होती है, ठीक है। उसके बाद क्या कहते हैं, ratio of length and to thickness, मतलब क्वायर के केस में जो लंबाई का और उनकी डायमीटर का, मोटाई का जो रेशियो है वो 35 है, ठीक है। और ऑल ऑफ the above, तो ये जो स्टेटमेंट है आप ध्यान रखें, जो भी बात है वो बिल्कुल करेक्ट है अबाउट the Coir Fibre के बारे में। करेक्ट आंसर गाइस होता है आपका D. Thank you very much guys.